नमस्कार दोस्तों, kidney, वृक्क या कहें गुर्दे का जोड़ा, यह हमारे शरीर में क्या काम करता है, इसके खराब होने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं, इसे स्वस्थ कैसे रखा जा सकता है, जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। kidney या गुर्दा हमारे शरीर का एक महत्वपूर्ण अंग होता है। kidney हमारे शरीर में एक फिल्टर यानी कि छलनी की तरह कार्य करती है। kidney हमारे शरीर से हानिकारक पदार्थों को बाहर निकालने का काम करती है। हम जो भी खाना खाते हैं उसमें पोषक तत्व भी होते हैं। kidney खून से हानिकारक पदार्थों को छान कर अलग करती है और यूरिन या मूत्र के माध्यम से शरीर से बाहर निकालने का कार्य करती है। kidney रक्तचाप यानी कि ब्लड प्रेशर से भी संतुलित करती है। यह शरीर में अन्य रसायनों या केमिकल के स्तर को संतुलित करने में भी मदद करती है। kidney को स्वस्थ रखने के लिए हर रोज व्यायाम करें, जिसमें प्रतिदिन चलना, दौड़ना, साइकिल चलाना या डांस करने से शरीर और kidney स्वस्थ रहते हैं। फिजिकल एक्टिविटीज करने से ब्लड प्रेशर के बिगड़ने का खतरा कम रहता है। शुगर या शक्कर का सीमित मात्रा में सेवन करें, क्योंकि शुगर के अधिक इस्तेमाल से खून में शक्कर की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे डायबिटीज और हाई ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियां हो जाती हैं। जब खून में ग्लूकोज की अच्छे से खपत नहीं हो पाती तो ऐसे में kidney को खून से शुगर को अलग करने का काम करना पड़ता है। इस स्थिति में kidney पर बहुत दबाव पड़ता है। ब्लड शुगर को संतुलित रखकर kidney को लंबे समय तक स्वस्थ रखा जा सकता है। ब्लड प्रेशर सही बनाए रखें, जिससे kidney खराब होने से बची रहेगी। वजन नियंत्रित रखें। शरीर में शुगर की मात्रा ज्यादा होने से शरीर का वजन बढ़ने लगता है। ज्यादा मोटापा या वजन हृदय और kidney के खराब होने के लिए जिम्मेदार हो सकता है। हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि हम अपने वजन को संतुलित रखने की कोशिश करें। kidney stone या गुर्दे की पथरी की जो समस्या है, इन सब से बचने के लिए पालक, टमाटर और बीज वाले पदार्थों का सेवन कम करें। दिन में पर्याप्त जल का सेवन करें। kidney अपने कार्य को सही तरह से कर पाए और हानिकारक तत्वों को बाहर निकाले, इसके लिए रोज डेढ़ से दो लीटर पानी का सेवन अवश्य करना चाहिए। रोज आठ घंटे नींद लें, धूम्रपान से बचें, प्रोटीन युक्त तथा मिनरल से भरपूर चीजों का सेवन करें, दवाइयों के अधिक सेवन से बचें। जिन लोगों की उम्र साठ साल से ऊपर है या जिनको कार्डियोवास्कुलर डिसीज या हृदय से संबंधित जो भी समस्या है, जिनके परिवार में kidney से संबंधित रोगों का इतिहास रहा है या किसी के परिवार में हाई ब्लड प्रेशर की समस्या रही हो, तो उनको समय पर kidney का चेकअप अवश्य कराना चाहिए। जिनको ये लगे कि उनकी kidney ठीक से काम नहीं कर रही है, उनको तुरंत किसी अच्छे डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। ऐसा कर आप kidney के रोग से बच जाएंगे और एक स्वस्थ जीवन जी सकेंगे। धन्यवाद। तो दोस्तों, इस तरह के और अधिक वीडियोस देखने के लिए हमारे इस ब्रेन डाइट चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।